नमस्कार मैं विशाल कुमार और आप देख रहे हो भी मिसन टीवी यूट्यूब चैनल को बीएस प्यद्र मायवती से जुड़ी हुई इस वक्त की एक बड़ी ख़बर निकल कर आ रही है बीएस प्यद्र मायवती ने कल 30 जून को एक एम बैटक बुलाई है राश्टी और प्रदिस इस्त्रिय नेताओं की बैटक उलाई है उस बैटक में कल बीएस प्यद्र मायवती जी बड़े छोटे बड़े काफे जाधा बड़े फैसले लेट सकती है और कही दिगजवा बड़े नेताओं को पार्टी से बाहर भी निकाल सकती है तो यह सब फैसला क्यों ले रही है, क्यों कल बैटक बलाई है आज के इस वीडियो में इस बड़े पर विस्तार से बात करेंगे आप बने रहें इस वीडियो में आखरी तक इस वीडियो करें जाहसे चैयर तो आइए हम आपको पूरी कबर विस्तार समझाते हैं जैसा कि हम आपको बताने ही कोचल करें बीएस्पी अद्यज मायवती ने आजमगड चुनाव रेजल्ट के वाद तुरंत बैठक बुलाई है यह क्यों बुलाई है क्योंकि उनको अब पता चल चुका है कि बहुजर्ज समाज पार्टी का जो संगटन उसको फिर से खड़ा कि क्या जा सकता है और बीएस्पी अद्यज मायवती ने इसी संबंद में राष्टी और प्रदेश इस्तरकी कमेट्री की बैठक बोलाई है और मायवती ने कल ये 30 जून को बैठक बलाई है और संगतन विस्तार और काम काल की समिच्चा कर रही है BSP अधे मायवती और कल काफ़े अदा बड़े फैसले ले सकती है और कल BSP अधे मायवती कई बड़े और दिगज नेताओं को भार भी कर सकती है पार्टी से और 37 मिस्रा ने जिस तरीके से आजमगर में किसी भी परकार से कोई भी प्रचार प्रसान ने किया हलांकि BSP अधे मायवती ने उनका नाम इस्टार प्रचारकों की सूची से काफिया दूर रखा और उनको किसी भी परकार की जिम्मेदारी नहीं दी तो इससे साफ जाय रोका है कि 37 मिस्रा को जिम्मेदारी दी जिए नहीं नहीं निवा पाए इसी लिए उनको अब हाली में जो आजमगर चुनाव हुआ उससे चुनाव की जिम्मेदारी उसे दूर रखा गया अब बीएस भी अदेज मायवती छूटे बड़े कार करता हूं और राश्टी अब प्रदेश इस्तर की नेताओं लोगों के साथ बैटक करेंगी और देखेंगी आखिर क्या बजलाब कर सकते हैं और किन नेताओं को निकाल सकते हैं कल बीएस भी मायवती यह देखने को उपर है बाहर का राश्टे वाली लिष्ट में तो आप देखने होगा क्या करती है कल मायवती क्या नहीं होगा तो यह कि जो कुछ भी बीएस पर मायवती फैसर लेगी हम आपके बीच वीडियो के मादम से भी मिशन टीव चानल के मादम से आपके बीच राखेंगे फिलाल कल वीएस पर मायवती है एक एहम बैटक बुलाई उसमें बड़े छोटे बड़े फैसर लेगी है फिलाल के लिए इतना ही आप देख रहे तो पी मिशन टीव यूटूब चैनल इस वीडियो को जाई साथ से एरगन दन्ने बाद जैबी